नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Filmy Vani पर। दोस्तों, आप में से बहुत से लोगों की हमेशा ये शिकायत रही है कि हम अपने चैनल पर एक्टर्स की बात क्यों नहीं करते। हम भी मानते हैं कि हमारे चैनल पर south actors, comedian, villain, directors और यहाँ तक कि राइटर्स की बात की गई है, बट हार्डली हमने कुछ ही एक्टर्स पर वीडियो बनाया होगा। इसलिए अब हम बीच-बीच में कुछ साउथ के एक्टर्स पर भी वीडियो लेकर आएंगे। उसी कड़ी में हमारा ये वीडियो है जहाँ पर हम साउथ की Lady Superstar Anushka Shetty की बात करेंगे। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों, बहुत कम ही ऐसी एक्ट्रेस होती हैं जिनके सारे फिल्में बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल हो पाएं। Anushka Shetty आज एक ऐसा ही नाम है जिन्होंने अपने दम पर फिल्मों को हिट, सुपर हिट और इवन ब्लॉकबस्टर कराया है। शायद यही वजह है कि इन्हें लेडी सुपरस्टार कहा जाता है और इनको ध्यान में रखकर कहानियां लिखी जाती हैं। दोस्तों, अपने लगभग 15 साल के करियर में Anushka Shetty ने 3 फिल्मफेयर साउथ अवार्ड, 2 साइमा अवार्ड, 2 नंदी अवार्ड, एक तमिलनाडु स्टेट अवार्ड, 3 सिनेमा अवार्ड, 3 संतोषम अवार्ड और 2 विजय अवार्ड अपने नाम किया है। ये साउथ की मोस्ट प्रोमिनेंट लेडी सुपरस्टार के तौर पर गिनी जाती हैं, जो एक फिल्म में काम करने के लिए साउथ के कई वेल एस्टेब्लिश एक्टर से ज़्यादा चार्ज करती हैं। दोस्तों, शुरुआत इनकी भी आम एक्टर्स की तरह हुई। अगर इनकी शुरुआती फिल्मों पर ध्यान दें तो आम एक्टर्स की तरह ये भी दर्जनों फिल्मों में ग्लैमर और हीरो के आगे पीछे ही नजर आई। लेकिन जैसे ही इनकी डिमांड बढ़ी, इन्होंने बहुत जल्दी फीमेल ओरिएंटेड फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया और मेकर्स को शॉकिंग सक्सेस भी डिलीवर करी। अगर ये कहें कि अरुंधति ने इनके करियर को नई दिशा दी तो गलत नहीं होगा। साल 2009 की इस फिल्म को महज 18 करोड़ में बनाया गया था। फिल्म ने 70 करोड़ की बॉक्स ऑफिस कमाई करते हुए बड़े-बड़े ए लिस्ट स्टार्स के रिकॉर्ड को तोड़कर किनारे रख दिया। फिल्म तेलुगु सिनेमा के इतिहास में एक बेंचमार्क बनी। यहीं से Anushka Shetty की नई पारी शुरू हुई, जिसने मार्केट में फीमेल ओरिएंटेड फिल्मों का ट्रेंड शुरू कर दिया। आगे चलकर इस ट्रेंड को कई नामचीन एक्टर्स ने फॉलो किया। इसके बाद इन्होंने नागावल्ली, बाहुबली, रुद्रमा देवी, साइज जीरो और भागमती जैसी फिल्मों में अहम भूमिका निभाई। दोस्तों, Anushka Shetty को स्टार्टिंग में इनके वेट के चलते काफ़ी ट्रोल करने की कोशिश की गई, मगर इन्होंने कभी भी size zero type body transformation पर ध्यान नहीं दिया। ये फिल्मी पर्दे पर जिस वे में नजर आती वो 70% भारतीय महिलाओं की हकीकत रहती, जिससे लोगों को मोटिवेशन मिली कि ये तो हमारी तरह ही है। Anushka Shetty ने कई बार कहा कि वे बस हेल्दी रहना चाहती हैं। वे जिम से ज़्यादा योगा पर विश्वास रखती हैं और इन्हें स्पिरिचुअलिटी और मेंटलिज्म में मास्टरी हासिल है। इवन ये अक्सर मुंबई, हैदराबाद, चेन्नई और बेंगलुरु जैसी सिटीज़ में योगा सेशन लेते हुए भी नजर आई हैं। इन्होंने लाखों फीमेल्स को एक अच्छी हेल्थ और इनर पीस के लिए मोटिवेट किया, ना कि जिम जाकर जीरो फिगर के लिए। दोस्तों, Anushka Shetty उन रेयर एक्ट्रेस में से एक हैं जिन्हें फैंस इंडियन आउटफिट में देखना काफ़ी पसंद करते हैं और ये सच भी है कि Anushka Shetty साड़ी में काफ़ी खूबसूरत लगती हैं। बहरहाल, एक इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं आपको बता दूं कि फिल्मों में आने से पहले ये एक योगा इंस्ट्रक्टर ही थी और एक सेशन के दौरान ही इन पर डायरेक्टर मेहर रमेश की नज़र पड़ी, जिन्होंने डायरेक्टर पुरी जगन्नाथ को इनका नाम सजेस्ट किया। इसके बाद डायरेक्टर पुरी जगन्नाथ ने Anushka Shetty को सुपर फिल्म में काम करने का मौका दिया और ये Anushka Shetty की पहली डेब्यू फिल्म थी। वैसे एक्टर्स के ट्रांसफॉर्मेशन की बात तो हर कोई करता है, मगर यहाँ मैं आपको बता दूं कि इन्होंने अपनी फिल्म साइज जीरो के लिए अपना वजन 25 किलो बढ़ाया था। अगर किरदार की डिमांड होती है तो Anushka Shetty उस रोल के लिए अपना बेस्ट डेडिकेशन दिखाती है। वैसे Anushka Shetty की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री प्रभास के साथ जितनी ज़्यादा पसंद की गई, उतनी आज तक किसी भी स्टार के साथ पसंद नहीं की गई। रिपोर्ट्स की माने तो प्रभास और अनुष्का लंबे वक्त तक रिलेशनशिप में रहे। इवन कई बार इनकी शादी के रूमर्स भी निकल कर आए हैं। बहरहाल इन दोनों ने बिल्ला, मिर्ची और बाहुबली सीरीज में साथ में काम किया है। ये जोड़ी साउथ की मोस्ट डिमांडेड जोड़ी है और अनुष्का भी कई बार कह चुकी हैं कि वे प्रभास के साथ बार बार काम करना चाहती हैं। वैसे लाखों फैंस की आज भी ख्वाहिश है कि प्रभास और अनुष्का की शादी हो। बहरहाल फिल्मी पर्दे पर Anushka Shetty के नाम से मशहूर इनका असली नाम है स्वीटी शेट्टी। दोस्तों इनका जन्म 7 नवंबर साल 1981 को मैंगलोर कर्नाटक में हुआ। ये एक तुलु स्पीकिंग फैमिली में जन्मी थी। आज इन्हें तुलु के साथ साथ तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा और इंग्लिश में मास्टरी हासिल है। इनके गांव का नाम है बेल्लीपड़ी, जो पुत्तूर तालुक में आता है और दक्षिण कर्नाटक का हिस्सा है। जी हाँ, वही जहां पर कंतारा की कहानी बेस्ड थी। इनकी माता श्री का नाम है प्रफुल्ला और इनके पिता का नाम है ए एन वित्तल शेट्टी। ये कुल तीन भाई बहन हैं, जिसमें अनुष्का अकेली सिस्टर हैं। गुना रंजन शेट्टी और साई रमेश शेट्टी इनके बड़े भाई हैं। इनकी शुरुआती पढ़ाई माउंट कार्मेल कॉलेज बेंगलोर से हुई। इसके बाद इन्होंने कंप्यूटर अप्लायंस में अपना ग्रेजुएशन किया। दोस्तों Anushka Shetty को बचपन से ही जियोग्राफी में बड़ा इंटरेस्ट था। ये आज भी अलग अलग नेचुरल क्लैमिटीज के न्यूज़पेपर कटिंग को इकट्ठा करने का शौक रखती हैं। इन्हें बचपन से ही आर्ट और लिटरेचर में खासा दिलचस्पी रही है और ये काफ़ी लंबे समय से पोएम लिखती आ रही हैं। अनुष्का बताती हैं कि वे आज भी अपने खाली समय में पोएम्स लिख लेती हैं। बहरहाल पढ़ाई खत्म होने के बाद ये एक योगा इंस्ट्रक्टर के तौर पर काम करने लगी और जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहीं से Anushka Shetty को फिल्मों में ब्रेक मिल गया। दोस्तों Anushka Shetty की पहली फिल्म थी सुपर, जो कि बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास नहीं चली। इसके बाद ये इसी साल महानंदी और दूसरे साल अस्त्रम जैसी फिल्मों में नजर आईं और ये फिल्में भी बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से पिट गईं। ऑलमोस्ट Anushka Shetty का करियर शुरू होने से पहले ही खत्म हो गया। ये अपना बैग पैक करके पुरानी जिंदगी में वापस लौटने को ही थी कि तभी इन्हें दिग्गज डायरेक्टर एस एस राजामौली ने विक्रम कुड़ू फिल्म के लिए कॉल किया। रिलीज के साथ ही ये Ravi Teja starrer box office पर ब्लॉकबस्टर रही और इसी फिल्म के जरिए Anushka Shetty को पहली बार सफलता का स्वाद चखने को मिला। इसके बाद इन्हें बैक टू बैक कई फिल्मों के ऑफर आए। इन्होंने गोपीचंद के साथ लक्ष्यम, शौर्यम और नागार्जुना के साथ डॉन जैसी फिल्मों में काम किया जो बॉक्स ऑफिस पर हाईली कमर्शियली सक्सेसफुल रही। दोस्तों इनके एक्टिंग गुरु और जाने माने डायरेक्टर कोड़ी रामाकृष्णा, जिसने Anushka Shetty को एक्टिंग सिखाई थी, उन्होंने आगे चल के Anushka Shetty को लेकर अरुंधति फिल्म बनाई। अरुंधति फिल्म के जरिए Anushka Shetty साउथ की तमाम एक्टर्स से अलग अपनी एक खास जगह बना चुकी थी। अब मेकर्स ने इन्हें और सीरियसली लेना शुरू कर दिया।
अब तक ये तमिल इंडस्ट्री में भी अपना डेब्यू कर चुकी थी। देन ये बिल्ला, सिंघम और वेदम जैसी फिल्मों में नजर आई। दोस्तों, अरुंधति की सफलता को दोबारा भुनाने के लिए Anushka Shetty को एज अ लीड में लेकर पंचासरी नाम की फिल्म बनाई गई। हालांकि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर वो कमाल नहीं कर पाई। बहरहाल आगे चल के 2010 की फिल्म नागावल्ली में Anushka Shetty ने अपनी परफॉर्मेंस से अगेंस्ट सभी को चौंका दिया। यहाँ पर इन्हें अपनी फेवरेट एक्ट्रेस सौंदर्या और ज्योतिका के जैसा ड्रीम रोल प्ले करने का मौका मिला। अब ये तमिल और तेलुगु इंडस्ट्री के टॉप एक्टर्स के साथ बैक टू बैक नजर आ रही थीं। साल 2010 से 2015 के बीच ये अपने करियर के पीक पर थीं। इस बीच इन्होंने कलेजा, रगड़ा, वानम, धमरुकम और मिर्ची जैसी कई बड़ी बड़ी फिल्मों में काम किया। 2015 की फिल्म बाहुबली द बिगिनिंग में इनका फर्स्ट लुक काफी शॉकिंग था और हार्डली ही अपने पीक टाइम पर कोई भी एक्टर्स इस तरह के रोल को करने के लिए हामी भरती, मगर बाहुबली द कंक्लूजन तक इनका किरदार निखर कर आ गया और देवसेना के रोल में इन्हें काफी ज्यादा पसंद किया गया। इनके काम को काफी ज्यादा पसंद किया गया और ये ओनली एक्टर्स हैं जिन्होंने एस एस राजामौली के साथ मल्टीपल टाइम काम किया। इसके बाद ये रुद्रमा देवी और साइज जीरो जैसी फिल्मों में भी नजर आईं। आगे चलकर भागमती फिल्म को भी इन्होंने अपने दम पर चलाया। महज 25 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने 70 करोड़ की कमाई करी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर डुपर हिट रही। साथ ही साथ ये पहली फीमेल ओरिएंटेड फिल्म बनी जिसने यूएसए में 1 मिलियन यूएस डॉलर कमा कर दिखाया। ये सायरा नरसिम्हा रेड्डी फिल्म में रानी लक्ष्मीबाई के रोल में नजर आई। दोस्तों, आज भी किसी हिस्टोरिकल कैरेक्टर को प्ले करने के लिए Anushka Shetty सबकी पहली पसंद है। बहरहाल निशब्दम इनकी आखिरी फिल्म है और आगे आने वाले समय में ये निविन पॉलीसेट्टी के साथ एक अनटाइटल फिल्म में काम कर रही हैं। हालांकि ऐसी बेहतरीन एक्टर्स के पास अब ए लिस्ट एक्टर्स के साथ बहुत कम ही फिल्में बची हैं। ये हर इंडस्ट्री का अटल सत्य है कि हीरो के कंपैरिजन में हीरोइन का करियर टाइम छोटा ही होता है। यही वजह है कि Anushka Shetty, काजल अग्रवाल और तमन्ना भाटिया जैसी एक्ट्रेस की जगह पूजा हेगड़े, रश्मिका मंदाना और कीर्ति सुरेश जैसी एक्ट्रेस ने ले लिया है और आने वाले पाँच छह सालों के बाद ये जगह कोई और ले लेगा और हीरो वही रहेंगे। शायद एक्टर्स पर एज फैक्टर काम नहीं करता। ये एक बड़ा सवाल है जो मैंने आप पर छोड़ा है। तो दोस्तों, ये रहा आज का हमारा एक स्पेशल वीडियो। आपको नेक्स्ट किस एक्टर्स के बारे में बायोग्राफिकल वीडियो देखना है ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।